MP से हैं स्मृती स्वागत है आपका जी मैंडम नमस्कार मैम मैं मेरे अंगूठे थंडर होते हैं और दर्द भी कटे हैं पैरों के अंगूठा जी दौन वां उठे कितनी हुम है 20 मेरे मम्मी के पैरों में दाग भी निकले हुम है काले काले बेटा आपकी उमर के कितनी है बताई 20 अच्छा आप ना ऐसे सीधे खड़े हो जाएं और पैर ऐसे मिला लें घुटने भी पास में लियाएं और अपने पैर चुने कुशिश करें बगएर घुटने मोड़े आप समझ गए मेरी बात नहीं तो मैं एक बार और बोल देता हूं सीधे खड़े हो जाएं पैर अपने ऐसे बराबर बराबर रखें घुटने भी पास में रखें गैप ना हो गुटनों में भी और अपने पैर चुने की कोशिश करें बगएर घुटने मोड़े सिर्फ कमर मोड़े घुटने बिलकुर ने मोड़ने चाहिए तो यह अगर आप दो चार बार दिन में करेंगे तो आप बहुत चोटे बच्चे हैं बहुत आसानी से ठीक हो सकते हैं और जो आपकी बम्मी के काले काले निशान हो गए हैं उसके लिए अलसी को अंग्रेजी में फ्लैक सीट कहते हैं अलसी को खरीदें और साफ होनी चाहिए कंकर बहुत मिलावट होती है उसमें कंकर वगएरा साफ कर लें और उसको हलका साफ होन के पाउडर बना लें आदा चमच अलसी खाएं मम्मी और एक चुटकी में जितना नमक जैतुन आयता है दो गिलास पानी मिला कर वो लें और आदे से एक चमच अलसी खा लिया करें रोजाना बस एक बार और यह अमल वैसे तो आपको जो मैंने बता उसी से फाइदा हो जाना चाहिए अगर नहीं हो आपको 15 दिन के अंदर फाइदा तो यह मम्मी वाला निसका आप भी ले सकते हैं आप दोनों को फाइदा मुम्किन है